Aadhaar card associated with other candidate. आप में से बहुत सारे बच्चों को sid portal पर trainee verification करते समय ये एरर आ रही होगी, your Aadhaar card is associate with other candidate. अब ये एरर क्यों आ रही है और इसको किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं, इसका प्रॉपर सॉल्यूशन क्या है, आज की इस वीडियो में हम step by step जानेंगे कि ये एरर क्यों आ रही है और इसको किस तरह से हम सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि ये एरर मैक्सिमम बच्चों के पास आ रही है और जब तक हम इसका रीजन नहीं जानेंगे कि ये एरर आ क्यों रही है तब तक हम इसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो बच्चों वीडियो जो है बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है और वीडियो में बताई गई किसी भी जानकारी को मिस मत करिएगा। बच्चों आप लोगों ने क्या काम किया था कि जब सुना कि sid portal पे सभी का डेटा जा रहा है तो आप लोगों ने किसी भी नंबर से पहले sid portal पे जो है अपनी लॉगिन आईडी क्रिएट कर ली और अपनी ई केवाईसी भी कंप्लीट कर ली आधार कार्ड के माध्यम से। अब जिस समय भारत सरकार द्वारा sid portal का लिंक आप लोग के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भेजा गया, यानी कि जो आपने ITI के एडमिशन फॉर्म में नंबर भरा था, जब उस पे जो है आपके लिंक भेजा गया तो वो लिंक अलग नंबर पे भेजा गया और आप लोगों ने किसी दूसरे नंबर से ही जो है sid portal पर अपनी आईडी बना ली थी और उसमें ई केवाईसी भी 100% कर दी थी। जब आप लोग के पास लिंक आया तो आप लोगों ने क्या सोचा कि लिंक पे क्लिक करके हम नई प्रोफाइल बना लेते हैं और वो आप लोगों की बन भी गई उस नंबर से जो नंबर आपने ITI के फॉर्म में भरा था। लेकिन जब आप लोग अपनी आधार केवाईसी कंप्लीट करने का प्रोसेस किया तो उस समय आपने आधार डिटेल डालने के बाद जैसे ही ओटीपी गया और जब आपने ओटीपी फिलअप किया तो आपके सामने एक एरर आई कि aadhaar number is associated with other candidate. अब यहाँ पे अदर candidate कोई और candidate नहीं है, ये अदर candidate आप ही हैं जो आपने दूसरे नंबर से अपना sid portal पर रजिस्ट्रेशन करके जो वहां पे ई केवाईसी कंप्लीट करी थी, ये उसी candidate की बात कर रहा है। तो बहुत सारे बच्चे सोच रहे थे कि ये क्यों आ रही है, क्यों आ रही है। तो अब आप लोग समझ गए होंगे कि आप लोगों ने जो दूसरी जो non ITI registered mobile number से जो आपने sid portal पे लॉगिन आईडी बनाई है और वहां जो ई केवाईसी आपने कर ली है उसकी वजह से आपकी यहाँ पे केवाईसी नहीं हो रही है और इसी वजह से aadhaar number is associated with other candidate की एरर आ रही है। अब इस एरर को सॉल्व कैसे किया जाए, क्योंकि जब तक ये एरर सॉल्व नहीं होगी तब तक आपकी सही नंबर पर यानी कि जो आपके ITI का रजिस्टर्ड नंबर है उससे आपकी केवाईसी नहीं हो पाएगी और केवाईसी होनी उसी पे जरूरी है जो आपका ITI में रजिस्टर्ड नंबर है, क्योंकि आपने जिस दूसरे नंबर पे ई केवाईसी करी है उस-, उसमें आपने देखा होगा कि नीचे ITI application का फॉर्म ही नहीं आ रहा है, क्योंकि उसने आपको एज अ नॉर्मल बच्चा sid portal का ट्रीट कर लिया है। अब जब वहां पे ITI application का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है तो आपका prn number भी जनरेट नहीं होगा, आपका कोई भी ITI का प्रोसेस नहीं होगा। तो अब उसके लिए क्या प्रोसेस करना है कि आपका जो है जो आपका ITI से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर आपकी ई केवाईसी हो जाए। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको सबसे पहले जो आपने ITI में नॉन रजिस्टर्ड नंबर से जो आपने रजिस्टर्ड आईडी बनाई थी sid portal पे, आपको उस आईडी को डिलीट करवाना है। आप डिलीट कैसे करवाएंगे, जब तक वो आईडी डिलीट नहीं होगी तब तक आपका यहाँ पे ये एरर आपका आता रहेगा कि aadhaar number is associated with other candidate. जब आपकी वो आईडी वहां पे डिलीट हो जाएगी उस समय पे जब आप ई केवाईसी करेंगे अपने ITI के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से, तो उस समय पे ये दिक्कत नहीं आएगी। अब वो आईडी आपको डिलीट कैसे करनी है जो आपने उस नंबर से बनाई है जो आपका नंबर ITI में रजिस्टर्ड ही नहीं है। अब उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको स्किल इंडिया पोर्टल खोलना है और सबसे नीचे आना है। जब आप सबसे नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शन दिखेगा। देखिए आपको यहाँ स्क्रीन में दिख भी रहा होगा, आपको इस पे क्लिक करना है। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। अब यहाँ पे आपको जो है साइन इन नहीं करना है। जब आप इसको स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है सबमिट अ टिकट का। अब आपको यहाँ पे सबमिट अ टिकट पे क्लिक करना है, यानी कि आपको sid portal पर एक टिकट क्रिएट करना है। जैसे ही आप सबमिट टिकट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो तरह के ऑप्शन आ जाएंगे यहाँ पे, स्किल इंडिया डिजिटल सपोर्ट या फिर अप्रेंटिसशिप एनएपीएस सपोर्ट। तो हम अप्रेंटिसशिप वाले तो हैं नहीं, हम हैं ITI वाले, तो हमें स्किल इंडिया डिजिटल सपोर्ट के नीचे जो सबमिट टिकट का ऑप्शन आ रहा है वहां पे हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही हम वहां पे बच्चों क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरह का फॉर्म आ जाएगा। अब यहाँ पे डिपार्टमेंट में देखिए आपको दो डिपार्टमेंट दिख रहे हैं जो कि हमें अभी प्रीवियस स्क्रीन में दिख रहे थे, स्किल इंडिया डिजिटल सपोर्ट और अप्रेंटिसशिप वाला। तो हमें यहाँ पे स्किल इंडिया डिजिटल सपोर्ट ही रहने देना है। अब देखिए जब आप डिपार्टमेंट सेलेक्ट कर लेंगे तो डिपार्टमेंट के नीचे ऑप्शन है कॉन्टैक्ट नंबर का। अब यहाँ पे बच्चों आपको वही कॉन्टैक्ट नंबर डालना है जिसकी आपको आईडी डिलीट करानी है, यानी कि वो नंबर जो आपका ITI में रजिस्टर्ड नहीं है और आपने उससे अपनी जो है लॉगिन आईडी sid portal पे बना के केवाईसी कर ली है। तो जब आप बच्चों यहाँ पे जो है नंबर को फिल कर देंगे तो उसके नीचे आपको ईमेल का ऑप्शन दिखेगा। अब बच्चों यहाँ पे देखिए ईमेल जो है मैंडेटरी नहीं है तो हम ईमेल नहीं भरेंगे। उसके नीचे बच्चों ऑप्शन है स्टेक होल्डर्स का। अब स्टेक होल्डर में जो है बहुत सारी चीजें हैं तो हमें यहाँ पे भी अपनी ITI ही सिलेक्ट करनी है। अब उसके नीचे देखिए आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा स्कीम और कंपोनेंट फीचर, यानी कि आपका यहाँ पे किस तरह की स्कीम है। तो हमें यहाँ पे भी जाके जो है ITI रिलेटेड कंसर्न को सेलेक्ट कर लेना है। जब हम ITI रिलेटेड कंसर्न को सेलेक्ट कर लेंगे तो उसके नीचे सब स्कीम ट्रेनिंग टाइप आएगा। अब सब स्कीम ट्रेनिंग टाइप में हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है Aadhaar already linked with other number. यहाँ पे और भी कई सारे ऑप्शन है, लेकिन हमारा क्या इशू है कि हमारा जो आधार है वो किसी और नंबर पे लिंक्ड है, इसीलिए हमें ये वाला ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अब इसके नीचे आपको दिख रहा होगा issue category for sub scheme training type, यानी कि अब इसमें हमें क्या सेलेक्ट करना है, तो बच्चों इसमें हमें ITI रिलेटेड इशू सेलेक्ट करना है क्योंकि हम ITI के स्टूडेंट हैं और हमें ITI से रिलेटेड इशू हो रहा है। अब इसके नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सब कैटेगरी इशू। यहाँ पे आपको क्या सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको अपनी आईडी को डिलीट करवाने के लिए रिक्वेस्ट सेलेक्ट करनी है, तो इसलिए आपको यहाँ लिखना है अकाउंट डिलीट रिक्वेस्ट। तो अकाउंट डिलीट रिक्वेस्ट जब आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे तो उसके बाद देखिए नीचे सब्जेक्ट दिखेगा। अब यहाँ सब्जेक्ट में हम क्या लिखेंगे, तो सब्जेक्ट में हमें लिखना है पहले उस आईडी के बारे में लिखना है जो हमने बनाई है और जिसका नंबर जो है ITI से लिंक नहीं है, उसका नंबर यहाँ पे मेंशन कर देना है और मेंशन कर देना है कि हमने ये आईडी क्रिएट करके ई केवाईसी कंप्लीट कर ली थी हंड्रेड परसेंट। और जब हमारे पास लिंक आया sid portal पर भारत सरकार के द्वारा तो वो दूसरे नंबर पे आया। जो जब दूसरे नंबर से हमने आईडी बनाई और उससे जाके ई केवाईसी करने लगे तो हमें एरर आने लग गया। और वो एरर क्या था, वो एरर आपके सामने आपको स्क्रीन में दिख रहा है कि Aadhaar card with associated with other candidate. तो इस एरर को दूर करने के लिए आपको ये फॉर्म भरना यहाँ पे जरूरी है और डिस्क्रिप्शन में आपको पूरा डिटेल में लिख देना है। अब यहाँ पे बच्चों एक चीज का विशेष ध्यान रखिएगा कि बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे, यहाँ पे हिंदी में लिखेंगे, ऐसा आपको नहीं करना है। आप यहाँ कोशिश ये करिएगा कि इंग्लिश में लिखिए अपनी समस्या को, या फिर आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं, यानी कि आप जो चीज बोल रहे हैं उसको इंग्लिश के वर्डों में ही टाइप कर दीजिए। जैसे मान लीजिए आपको क्या लिखना है, तो क्या के लिए आप क्या करेंगे, के वाई ए करके लिख देंगे। तो इसी तरह से आप अपनी समस्या को लिख दीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में आप अपनी डिटेल को जो है अच्छी तरह से डिस्क्राइब करिएगा। अब डिस्क्रिप्शन के नीचे जो है बच्चों आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा अटैचमेंट का। अब यहाँ अटैचमेंट में आप क्या अटैच करेंगे, अब यहाँ अटैचमेंट में आपको जो भी अटैचमेंट अटैच करना है वो 20 एमबी से कम का होने चाहिए। अब यहाँ 20 एमबी का स्पेस दिया है तो मतलब है कि आपको जो है यहाँ पे एक वीडियो टाइप की बना के आप अटैच कर सकते हैं, ताकि जो है वो लोग प्रॉपर देख सकें कि क्या एरर आ रही है, किस वजह से एरर आ रही है, आपको किस लेवल पे एरर आ रही है। अब बच्चों जब हमने सारी डिटेल और अटैचमेंट अटैच करने के बाद जब सबमिट पे क्लिक किया तो इसने जो है हमें ईमेल वाले ऑप्शन पे जो वापस से जो है रिडायरेक्ट कर दिया, जबकि ईमेल मैंडेटरी नहीं थी, लेकिन यहाँ पे लिखा आ रहा है कि ईमेल कांट बी ब्लैंक। तो हम यहाँ पे बच्चे की रजिस्टर्ड ईमेल आईडी भी जो यहाँ पे फिल कर देंगे, जो बच्चे ने अपने ITI फॉर्म में फिल करी थी। अब जब वो यहाँ पे सब फिल कर देंगे तब हम नीचे जाके सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अब देखिए सबमिट वाले बटन पे क्लिक करते के साथ ही आपकी टिकट आईडी जनरेट हो जाएगी और आपको टिकट आईडी स्क्रीन में दिखने लग जाएगी। अब हमने यहाँ पे बच्चे की टिकट आईडी ब्लर कर दी क्योंकि बच्चे की समस्या ताकि आप लोग को ना दिखे। अब एक चीज का विशेष ध्यान रखना है कि आप लोग अब ये टिकट कैसे चेक कर पाएंगे, तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। आपको यहाँ पे जो टिकट्स आ रहे हैं आप इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको ये लॉगिन पेज पर रिडायरेक्ट कर देगा। अब यहाँ पे आप पहले चाहे तो न्यू यूजर करके आपको साइन इन कर लेना है, या फिर आपने अगर क्रिएट कर लिया तो यहाँ पे जो है आप अपना मेल आईडी और पासवर्ड डाल के जैसे साइन इन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है आपके टिकट्स के जो है डिटेल आ जाएगी। तो अब इस प्रोसेस में कितना टाइम लगेगा, इस प्रोसेस में बच्चों थोड़ा टाइम लगेगा, तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा ताकि डीजीटी और स्किल इंडिया पोर्टल की जो टीम है वो उस डेटा को वेरीफाई करके और उनको जब लगेगा कि वो सारी चीजें जेन्युइन है तो वो आपकी प्रोफाइल को डिलीट कर देंगे। जैसे ही वो आपकी प्रोफाइल को डिलीट कर देंगे तो आपके पास जो एक मैसेज आ जाएगा। उस मैसेज के बाद जो है आप अपने उस रजिस्टर्ड नंबर से जो है आपको sid portal create करना है जो आपका ITI में रजिस्टर्ड है। और अगर आप लोगों ने पहले से ही ITI में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से आईडी क्रिएट कर ली थी लेकिन ई केवाईसी नहीं हो पा रही थी, तो आपको जो भारत सरकार के द्वारा लिंक आया है, सबसे बाद वाला लिंक यानी कि रिसेंट में जो लिंक आया है, आपको उस लिंक पे क्लिक करके जो है अपनी ई केवाईसी कंप्लीट कर लेनी है। और जब आप ई केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे तो आपका जो है बच्चों पीआरएन नंबर जनरेट हो जाएगा। अब अगर उसके बाद भी पीआरएन नंबर कभी आपका प्रोसेस में जाता है तो उसके लिए आप हमारी दूसरी वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपको पता चल जाएगा कि पीआरएन नंबर इन प्रोसेस क्यों दिखा रहा है, आपका जनरेट क्यों नहीं हुआ है। तो बच्चों होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि your Aadhaar card is associated with other number की एरर को किस तरह से सॉल्व करना है। तो बच्चों वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और ऐसी ही sid portal से रिलेटेड और ITI से रिलेटेड और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए itikegyani पे बने रहिएगा। और अगर आपको लगता है कि किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम हो रही है तो उन तक हमारी इन वीडियोस को जरूर शेयर करिएगा ताकि उनकी प्रॉब्लम जो है जल्द से जल्द सॉल्व हो सके और समय पे जो है वो अपना trainee verification कर सके।